इस वीडियो में हम लोग बिहार के व्यक्तियों को मिले पद्म पुरस्कार के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें पहला है बिहार पद्म पुरस्कार 2022। 2022 में दो व्यक्तियों को बिहार से पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। पहला है आचार्य चंदना जी, जिन्हें सामाजिक कार्य के लिए पुरस्कार दिया गया है। दूसरा है सवाल गुप्ता, जिन्हें साहित्य और शिक्षा के लिए मरणोपरांत दिया गया है ये पुरस्कार। आचार्य चंदना जी राजगीर वीरायतन की संस्थापक रही हैं और वे जैन धर्म में आचार्य पद प्राप्त करने वाली प्रथम साध्वी हैं। चौरासी वर्षीय चंदना जी लगभग पचास वर्षों से लोगों की सेवा कर रही हैं। Shaibal Gupta Asia Development Research Institute ADRI के संस्थापक हैं और वे प्रख्यात अर्थशास्त्री हैं और इनको मरणोपरांत ये पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। बिहार और पद्म पुरस्कार 2021। बिहार के बिहार के पांच व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है, जिसमें एक है पद्म भूषण और चार है पद्मश्री। रामविलास पासवान को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है और अन्य चार को पद्मश्री से। पद्मश्री सम्मान से सम्मानित चार व्यक्ति हैं। पहले हैं रामचंद्र मांझी, जिन्हें कला संस्कृति के क्षेत्र में यह पुरस्कार दिया गया है। दूसरी है दुलारी देवी, जिनको भी कला के क्षेत्र में दिया गया है। तीसरे हैं डॉक्टर दिलीप कुमार, जिनको चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया है। चौथे हैं मृदुला सिन्हा, कला और साहित्य के क्षेत्र में। बिहार और पद्म पुरस्कार 2020। बिहार के आठ व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है, जिनमें से एक को पद्म भूषण और सात को पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। पद्म भूषण प्राप्त करने वाले एक व्यक्ति हैं जॉर्ज फर्नांडिस, जिनको लोक सेवा के क्षेत्र में पुरस्कार दिया गया है। पद्मश्री प्राप्त करने वाले सात व्यक्तियों में पहली हैं शांति जैन, जो कि कला के क्षेत्र में पटना से हैं। दूसरे हैं श्याम सुंदर शर्मा, जो कि कला के क्षेत्र में हैं। तीसरे हैं डॉक्टर शांति रॉय, चिकित्सा के क्षेत्र में। चौथा विमल कुमार जैन, समाज सेवा के क्षेत्र में। पांचवी रामजी सिंह, समाज सेवा के क्षेत्र में। छठे हैं वशिष्ठ नारायण सिंह, समाज सेवा। और सातवें हैं डॉक्टर सुजा सुजॉय के गुहा, समाज सेवा के क्षेत्र में।